हाय गाइस, मैं मिस्टर डवी आज आपके लिए एक और वीडियो लेकर आया हूँ कि आपको Xen Server के बारे में सुना होगा, जो एक वर्चुअलाइजेशन सर्वर होता है। उस पर आपको कोई मशीन क्रिएट करनी है तो कैसे क्रिएट करते हैं। जैसे कि आपने देखा, ये मेरे पास एक स्नैपशॉट है, डिलीट कर रहा हूँ, आप ये भी देख लीजिए डिलीट कैसे करते हैं। ये मैंने हटा रखा है ऊपर, थोड़ा दिखे ना, कॉन्फिडेंशियल होता है तो सोना हो, इसलिए मैंने उस पर वाइट कलर का कर रखा है। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से जैसे मैं जा रहा हूँ, आपको अपनी मशीन सेलेक्ट करनी है। जैसे मुझे सेंटोस सेवन बनाना है तो मैंने सेंटोस सेवन सेलेक्ट किया। तो आप भी इसी तरह से अपना जो भी मशीन है इनमें से सेलेक्ट कर सकते हैं और नेक्स्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप नाम दे सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आईपी उसके बारे में वो आप ऐड कर सकते हैं कि आप किस पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं। मैं आईटी के लिए इसे यूज़ कर रहा हूँ तो आईटी से रिलेटेड मैं इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर देता हूँ। आप चाहे तो उसे फिल नहीं करना चाहते तो आप उसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। तो ये मैं लिख देता हूँ आईटी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड बना रहा हूँ, तो मैंने नेक्स्ट किया। ये देखिए इस तरह से कुछ आता है जो ऑलरेडी एडिट है, कौन सा सर्वर है, एक मतलब आपने जो भी शेयर कर रखा है कोई फोल्डर जहाँ पे आपकी आईएसओ इमेज पड़ी हुई है, तो विंडो पे अगर शेयर किया तो आपको विंडो पे जाके सेलेक्ट करना है, उसका नाम दे सकते हैं कुछ भी और नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ पे मैं अपने लैपटॉप पे दिखा देता हूँ कि जैसे कि ये एक आईएसओ नाम का फोल्डर है, इस पर राइट क्लिक करके एडवांस में जाते हैं शेयर पे, और ये फुल परमिशन अप्लाई करना होता है, ये तो आपको पता ही होगा। उस फोल्डर को मतलब शेयर कर देना है पूरी परमिशन के साथ, और सेम आपको वहाँ पे जाके Xen Server पे उसकी आईपी, उसका यूज़र, मतलब लोकेशन के साथ, जिस लोकेशन पे है आईएसओ वो पूरी लोकेशन के साथ आपको वहाँ पे पूरा पाथ देना पड़ेगा। ये नहीं कि आपने सिर्फ उसकी आईपी दे दी और उसको ले लिया तो वो ऑटोमेटिकली नहीं लेगा, तो उसको आपको पूरा प्रॉपर पाथ है यहाँ पे, जैसे मैंने ये दिया है। ओके करते हैं तो वो उसकी एस आर क्रिएट कर देता है। तो अगर यहाँ पे नहीं आ रहा तो फिर ट्राई मारते हैं कि एस आर क्यों नहीं आया। मैं दोबारा ट्राई करता हूँ, हो सकता है कनेक्टिविटी इशू हो, नेम में प्रॉब्लम हो। फिर जैसे कि अब आ गया, हाँ, कनेक्टिविटी इशू था, तो आप भी सेम क्रिएट करना। नेक्स्ट करेंगे तो मैंने आईएसओ सेलेक्ट कर लिया वहाँ पे, उसके बाद नेक्स्ट किया। फिर यहाँ पे देखो रैम और सीपीयू कितने देने हैं वो आप दे सकते हैं, ठीक है। ये आ गए। यहाँ पे हार्ड डिस्क आप इसे दे दीजिए जितनी भी आपके पास है, नीचे शो भी करता है कितनी हार्ड डिस्क है। उसे मैंने कनेक्ट किया, नेक्स्ट किया। आपका जो भी नेटवर्क था, दो नेटवर्क होते हैं तो दो यहाँ पर आ गए। तो ये जैसे कि आपको देख रहा है कि स्टार्ट बटन होता है, इधर ये नोटिफिकेशन एरिया है, नीचे जो नोटिफिकेशन सारा डिटेल्स आप यहाँ से देख सकते हैं कि क्या चल रहा है अभी तक। जैसे कि वर्चुअल मशीन अभी वहाँ पे दिखा रहा है कि रेडी होके आई कि नहीं आई, तो इधर शो करता रहेगा। जैसे कि ये दिखा रहा है कि क्रिएट कर रहा है आईटी सर्वर जो मैंने अभी क्रिएट किया है, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में दिखाता रहता है कि चल क्या रहा है। मैं यहाँ पे आइकन भी आ गया तो इस एरिया पे वो दिखा देगा, रिफ्लेक्ट करेगा। आईएसओ इमेज जो हमने सेलेक्ट की थी वो ऊपर दिख भी रही है साथ में, जिससे वो install होगा जो हमने एस आर क्रिएट किया था। तो वेट कर रहे हैं, वेट करते हैं, आ गया, install पे क्लिक किया। अब वेट करते हैं, थोड़ा सा वर्चुअलाइजेशन है तो ये थोड़ा स्लो चलता है, तो देखते हैं प्रॉपर ये चल रहा है।
थोड़ा टाइम ले रहा है, इंस्टॉलर आ रहा है। तब तक आप प्लीज़ मेरे चैनल पे अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिए, जिससे कि मेरी नेक्स्ट वीडियो मिल जाए। ये देखिए जैसे कि यहाँ पे आ गया, मैं अपना इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ, इंग्लिश इंडिया, और यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू थोड़ा स्लो रिफ्लेक्ट कर रहा है आगे। ये सेम ऐसे ही है, अब जैसा आप नॉर्मल लैपटॉप या सर्वर पे install करते हैं तो सेम प्रोसेस। यहाँ पे मिनिमल दिखा रहा है, इस पर आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कैसे बनाना है। जी आई मतलब आप ग्राफिकल में चाहते हैं तो ये और भी बहुत सारे ऑप्शन है, मगर हमें मिनिमल चाहिए जो लाइट वेटेड होता है, तो मैं वही सेलेक्ट कर लूँगा। और ये इंस्टॉलेशन डेस्टिनेशन, एक बार हार्ड डिस्क का पाथ उसे बताना पड़ता है कि where is your hard disk path and which hard disk you selected. अगर दो होते हैं तो हमें बताना पड़ता है, तो ऑलरेडी टिक है तो ओके है, और ना आपको क्लिक करके उसे सेलेक्ट करना पड़ता है। तो सब ओके दिखा रहा है, कोई एक्सक्लेमेशन नहीं, तो नेक्स्ट आ गया। जिस जिस एक्सक्लेमेशन पे दिखा था वो आपको वो कंप्लीट करना पड़ेगा। जैसे रूट था, रूट का मैंने पासवर्ड रख दिया यहाँ पे। रूट का पासवर्ड रखने के बाद डन करते हैं। ये एक बार में क्लिक नहीं हो रहा है तो मैं दो तीन बार ट्राई कर रहा हूँ। मुझे कई बार होता है कि एक बार में नहीं लेता था, दूसरी तीसरी बार में। और वैसे भी नेटवर्क इशू होता है, जितना आप फास्ट नेटवर्क होगा उस हिसाब से लेगा। तो स्टैंडर्ड यूज़र जो नॉर्मल यूज़र होता है वो भी मैं क्रिएट कर देता हूँ, नहीं भी करेंगे तो चलेगा, मगर मैं यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ आपकी नॉलेज के लिए। वीक पासवर्ड है तो वीक दिखाएगा, नो इशू ले लेगा ये। तो मैं डन पे क्लिक कर रहा हूँ, फिर से वही नेटवर्क इशू है तो थोड़ा सा टाइम ले रहा है, ले लिया। ओके नाउ अब ये फिनिश हो गया। मैंने डायरेक्ट फिनिश पे आपको दिखाया है, जब तक वहाँ किया तब तक ये फिनिश भी हो गया, और फिनिश पे आपको क्लिक करोगे तो ये आ गया कुछ। इंस्टॉलेशन डन होने के बाद कुछ इस तरह से आता है लोगों। फिर ये स्टार्ट होगा मशीन आपकी जो भी इंस्टॉल हुई है, तो थोड़ा सा टाइम लेगा स्टार्ट होने में, ऑलमोस्ट हो ही रही है। लो लॉगिन पेज आ गया, यहाँ पे अब हम लॉगिन करके चेक कर लेंगे। तो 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 लॉगिन कर लिया मैंने, रूट और रूट का पासवर्ड। आईपी एड से हम इसकी आईपी चेक कर सकते हैं। आईपी नहीं लगी है तो एन एम टी वाई लगा के हम इसका आईपी दे देंगे। जैसे कि मैंने आईपी दिया, एडिट कनेक्शन, यहाँ पे गया इथरनेट पे, इधर देखिए सो है, यहाँ पे ओके पे क्लिक किया, इथरनेट ज़ीरो है, इथरनेट वन है, वो आपको पता होना चाहिए कि आपका कौन सा लैंड नेटवर्क पे चल रहा है, तो वो आप चेक, अगर आपको डाउट है तो आप एक बार एन टी I command चला के ये जी आई में दिखा देता है कि एक्टिवेशन में जाके आप चेक कर सकते हैं कौन सा एक्टिवेट है। इथरनेट ज़ीरो एक्टिवेट नहीं है, एक्टिवेट करते हैं, एक्टिवेट हो गया। डायरेक्टली अगर आपको डी एच सी पी का थ्रू I P देनी तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं और आपकी I P उसे मिल जाती है। जैसे कि मेरी I P यहाँ मिल गई है, वन थर्टी टू है। तो मैं क्या करूँगा, एन एम टी वाई पिंग भी चेक कर लेते हैं, पिंग चल रहा है प्रॉपर। आप चाहें तो उसे मैनुअली आईपी भी दे सकते हैं, वहाँ जहाँ सौ पे ऑप्शन था। अपडेट कमांड चला के देख लेते हैं अपडेट हो रहा है कि नहीं हो रहा। प्रॉपर अपडेट ले रहा है, मतलब ये ओके है। तो प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। Mister Duvi, bye bye, tata.